तो यहां पर है मेरे पास एक वाइलेस वैक्यूम क्लियनर जी हाँ वाइलेस आप दिखेंगे कि इसके अंदर क्या टेकनलोजी लगी है इसके लिए इसके बाड़ी मोटर है इसके अंदर क्या कुछ सिस्ट्रम है सब कुस्ट ओपन लिए तो काफी इंट्रेसिंग वीडियो हो बनता है तो फटाक से वीडियो को अभी से लाइक कर दो चले इस वैक्यूम क्लियनर को बाक्स मैंने इसका पूरा टेस्टिंग वीडियो बनाया है आप लोग आई बेक्रम जाके देख सकते हैं और इसका वाटेंस इंसाइड बनाएंगे हम लिग इसके मोटर पार्ट का बन सबसे बहूंति यहां पे इसकी बैटरी भाटेंस रेका हैं यहां नियुक्ट वैक्यूम क्लीनर की बैक वी तो यहां पर पी-सी भी लगी हुई है। ज़के और भी खुल सकता है या नहीं तो दिखते हैं अरे अरे यह तो और भी खुल गया तो नहीं के रहुँ यहां पर त्री पॉइंट सेवन वोल लिथियम ओयंच से लगे हुए हैं छे पीस और इनसे पावर होता है हमारा वायलेस वैक्यूम क्लीनर तो भाई ये तो हो गया अब इसके में पार्ट याने की मोटर पार्ट को ओपन करते हैं इसमें काफी साथे स्क्रू है और यहां से पावर सप्लाई जाती है इसके हेड को नचाने के लिए इसका हेड भी गोल गोल नसता आ याने कि यहाँ पे भी मोटर है और हम लोग इसे भी ओपन करेंगे तिख है जहाँ जहाँ भी इसके moving parts होंगे हम सब को ओपन करेंगे तो देखते हैं इसे open करते हैं और भाई ये भी काफी आसानी से open हो गया ये रहूं तो ये रहा इसका mortar वाला पार्ट अभी भी ये और भी open हो सकता है तो यहाँ पर जो आपको wire दिख रहे हैं ये उस roller को ही नचाते हैं जो कि इसके नीचे वाले floor head में लगा हुआ था और भाई ये पूरा vacuum cleaner open होने जा रहा है तीन दो यहाँ पर lock लगा हुआ है एक oh my god सिर्फ इतना सा ये इसका battery का lock unlock का button ये vacuum cleaner का button और भाई ये है इसका mortar वाला पार्ट और इसका suction वाला पार्ट देख लो सिर्फ इतना सा ही है इतनी छोटी सी मोटर है डीसी वाले लेकिन भाई बहुत यह powerful motor है 100 watt की डीसी मोटर आप लोग देख लो 22 वोल्ट 100 watt की powerful DC motor है यानि कि बहुत ज्यादा आइपियम होंगे इसके तो इसे open हालत में ही चला के देखते हैं कर देखते हैं देखते हैं इसके रोलर को नचाने के लिए तो यहां पर बहुत सारी स्क्रूव हैं सबसे पहले इस रोलर को निकाल लेते हैं और देखते हैं इसके अंदर क्या है तो इसने का हुई परियसान कर जा था क्योंकि इसके दो इसके वील के नीचे चिपे हुए थे जो कि मुझे बाद में मालूम चला जब ओपन नहीं हो रहा था तो फाइनली अभी ओपन हो गया है तो दिखते हैं इसके अंदर क्या-क्या चिपा बैठा है तो भाई जब से ब लेकिन अभी इसके स्पेसिफिकेशन भी देखेंगे तो भाई मोटर से रोलर को पावर मिलती है एक बेल्ट के थ्रू बेल्ट लगे हुए है साथ ही एक गियर भी लगा हुआ है तो यह दुखो यह बाइस वर्ट की रिसी मोटर है बार वाट की तो देखा जा यह भी एक प देखा देना